हेलो दोस्तों, मैं ओम शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल Chayan Mantra पर। तो आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे, ऐसी आशा करता हूं। आप लोगों की पढ़ाई भी बहुत बढ़िया चल रही होगी, क्योंकि आप लोगों ने आज का नोटिफिकेशन ही देख लिया होगा, उसमें बोला गया बाकायदा दिल्ली पुलिस में लगभग तेरह हज़ार भर्तियाँ आने वाली है। तो अब अपनी तैयारी बिल्कुल शुरू से एकदम बढ़िया फर्स्ट क्लास शुरू कर दो, ताकि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में ही दिल्ली पुलिस का एग्जाम निकाल रहे हो, आप लोगों का सिलेक्शन हो जाए। तो चलते हैं अपनी सीरीज पर। आज हम सीरीज में क्या पढ़ाने वाले हैं, जो हम आपने पीछे number system पढ़ा होगा, उसमें number system में क्या था, फर्स्ट पार्ट था, उसमें सारा थ्योरेटिकल था, उसमें कुछ भाग छूट गए थे, वो आप लोग को आज क्लियर कराएंगे। कुछ एग्जाम में जो क्वेश्चन आए हुए हैं उनको भी लेकर आए हैं, वो भी बताएंगे कैसे वो कराने हैं, कैसे नहीं कराने, उसको शॉर्ट से शॉर्ट माध्यम से आप लोग कैसे उसको करोगे, तो सारा कुछ बताएंगे। चलते हैं सबसे पहले हम अपनी पीपीटी पर। तो देखो, इसमें जो क्वेश्चन में बताया गया था number system है, ये चीज़ आप लोगों को बता दी गई थी कि हम लोग इसमें number system में आप लोगों को क्या-क्या पढ़ाएंगे। तो सबसे पहले क्या पढ़ाएंगे हम, सबसे पहले आपको यूनिट डिजिट मतलब इकाई का अंक निकालना बताएंगे, कैसे निकालेंगे। तो दूसरे नंबर पर फैक्टर, फिर तीसरे नंबर पर रिमाइंडर हो गया, फिर कितनी जीरो होती हैं, मल्टीप्लाई होते हैं बहुत सारे, तो उसमें कितनी जीरो आती है ये एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। इनके रूल बताए जाएंगे, इसका निकालने का क्या रोल होता है, ये सब कुछ इसमें आप लोगों को बताया जाएगा, ठीक है। ये मैं आप लोगों को पीछे बता चुका हूँ कि रियल नंबर क्या होता है, ठीक है ना, इमेजिनरी नंबर क्या होता है। यदि आप लोगों ने वो क्लास नहीं देखी है तो इसमें number system का पहला भाग दिया हुआ है, एक बार उसमें जाके चेक कर लेना, उसको आराम से पढ़ लेना, बहुत आराम से स्लो तरीके से अच्छे तरीके से पढ़ाया गया है, पूरी तरह से एक एक चीज़ खोल के बताई गई है कि number system दो तरह के होते हैं, परिमेय और दूसरा क्या होता है अपरिमेय। दोनों चीज़ें बताई गई हैं कि परिमेय क्या होता है, अपरिमेय क्या होता है। फिर भी एक तरीके एक बार और बता दूंगा ताकि इसमें भी आपको क्लियर हो जाए, ठीक है। लेकिन अगर डीपली देखना है तो आप लोगों को क्लास लेनी पड़ेगी, ठीक है। इमेजिनरी नंबर क्या होता है सब बता चुका हूँ, ठीक है। आगे चलते हैं number system, ठीक है। ये यहाँ पे पैराग्राफ दिया गया है बाकायदा अच्छे तरीके से, ठीक है, देख लेना इसको, ये सब की चीज़ें बता चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पे रियल नंबर, इनका अलग अलग पैराग्राफ पाई चार्ट के माध्यम से बता दिया गया है, ठीक है। कौन कौन चीज़ें रह गई थी हमारी, ये चीज़ें रह गई थी, ठीक है ना। ये चीज़ें जिनमें सम संख्या, विषम संख्या, अभाज्य संख्या और भाज्य संख्या, यानी प्राइम और अभाज्य संख्या, इसमें दो चीज़ें और जोड़ लेना आप, कौन कौन सी, को प्राइम, को प्राइम नंबर, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोल देंगे, सह सह अभाज्य संख्या, ठीक है, सहभाज्य संख्या। एक और जोड़ लेना, ट्विन प्राइम, ट्विन प्राइम, ठीक है ना। इसको क्या है, ट्विन मतलब जुड़वा, ठीक है, जुड़वा भाज्य संख्याएं। तो आज इनके बारे में बात करेंगे, लेकिन ये जो पीछे आप लोगों को पढ़ाया गया है एक बार इसको एक बार डिस्कस कर लेते हैं ताकि आप लोगों को अच्छा समझ में आ जाए, कोई कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। अब देखो, सबसे पहले जो मैंने पीछे क्लास में आप लोग को पढ़ाया था उसका बाकायदा एक बार पैराग्राफ बना देते हैं। क्या पढ़ाया गया था आपको? number system. और number system को यानी संख्या पद्धति को हमने जो तोड़ा था दो भागों में तोड़ा था। कौन कौन से थे? एक था वास्तविक संख्या, वास्तविक संख्या जिसको हम इंग्लिश में क्या बोल देंगे, रियल नंबर, ठीक है। और थी क्या दूसरा क्या था, इमेजिनरी यानी काल्पनिक, काल्पनिक संख्या, ठीक है। दो भागों में तोड़ा था। इस संख्या को यानी वास्तविक संख्या को हमने यहाँ पे क्या बोला, रियल नंबर, रियल नंबर, और इसको क्या बोल दिया हमने, इमेजिनरी नंबर, इमेजिनरी नंबर। अब ये जो रियल नंबर था हमारा, ये भी दो भागों में टूट रहा था। कौन कौन से दो भागों में टूट रहा था, इसको भी देख लेते हैं। तो इसके दो भाग थे, कौन कौन सा था, परिमेय संख्या, परिमेय संख्या, और दूसरा क्या था, अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, ठीक है। दोनों हो गए। इसको इंग्लिश में क्या बोल देंगे हम लोग, इसको बोल देंगे हम रेशनल नंबर, रेशनल नंबर, और इसको बोल देंगे हम क्या, इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर, ठीक है। दोनों हो गए। अब ये जो आगे दिया गया है परिमेय संख्या, अब ये भी कई भागों में टूट रहा है, ये भी कई भागों में टूट रहा है। इसमें क्या आ जाएंगे हमारे, प्राकृतिक संख्या आ जाएंगी, प्राकृतिक संख्या, संपूर्ण संख्या, ठीक है, संपूर्ण संख्या, और क्या क्या आ जाएंगी, पूर्णांक, पूर्णांक जिसको हम इंटीजर बोल देंगे, और इसमें कौन कौन से आ जाएंगे पूर्णांक के, दशमलव, ठीक है, ये सारी आ जाएंगे। इसको क्या बोल देंगे, नेचुरल नंबर, यहाँ पे होल नंबर, और ये इंटीजर, और ये क्या हो जाएंगे, फैक्टर, ठीक है, ये सारे के सारे आप लोगों को बता चुका हूं। अब इसमें क्या होगा, प्राकृतिक संख्या में कहाँ से स्टार्ट होगी, एक से स्टार्ट होगी, dot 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 infinite तक जाती है। इसमें क्या होगा, बस जीरो इंक्लूड हो जाती है, एक dot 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 infinite तक जाती है। ये कहाँ से, माइनस इनफाइनाइट से शुरू होती है, minus dot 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 plus infinite तक जाती है, ठीक है। और इसमें जितने भी पॉइंट वाले होते हैं वो सब आ जाते हैं। पॉइंट वाले कौन कौन से होते हैं, मैंने लिखा पॉइंट फाइव, ठीक है, एक बटे दो, रूट फोर, ठीक है, पॉइंट थ्री ऊपर डैश, ठीक है, पॉइंट थ्री फाइव ऊपर डैश, ये सब के सब क्या हो गए, परिमेय संख्या होती है। वैसे अपरिमेय संख्या ये मैंने बताया था, ये पी बटे क्यू की फॉर्म में होती है, जिसमें क्यों पी और क्यू क्या होते हैं, पूर्णांक होते हैं, पूर्णांक होते हैं, और क्यू कभी भी जीरो नहीं हो सकता क्योंकि वैल्यूज इनफाइनाइट तक चली जाती है, ठीक है। ये सब कुछ आप लोगों को बता चुका हूं। अपरिमेय संख्या कौन सी होती है, जो एक एक्यूरेट फॉर्म में नहीं होती, एक्यूरेट मान नहीं होता, जैसे माइनस का root two, root minus one, I, ये सभी के सभी क्या होते हैं, इसमें सारे के सारे क्या अपरिमेय संख्या नहीं, काल्पनिक में आती है। अपरिमेय संख्या की बात हो रही है यहाँ पर, यहाँ पर अपरिमेय संख्या की बात हो रही है। कौन कौन से, जैसे जिनका एक्यूरेट मान नहीं होता, रूट थ्री, रूट फाइव जो पी बाई क्यू की फॉर्म में नहीं होते, जो पी बाई क्यू की फॉर्म में नहीं होते वो यहाँ पे आ जाते हैं। यहाँ पे क्या आ जाता है आपका, पाई भी आ जाएगा। ये सबके सब क्या होते हैं, अपरिमेय होते हैं। अब आ जाओ काल्पनिक पे। काल्पनिक मैंने कौन कौन से बताए थे आप लोगों को, जो जैसे रूट आई, रूट वन, ये रूट वन है, ये इसका मान क्या होगा आई, जिनका वर्ग करने पर, वर्ग करने पर वैल्यू क्या आती है, माइनस में आती है। अब इसका जब वर्ग करेंगे तो क्या आ जाएगा, आई का मान आ जाएगा माइनस का वन, ठीक है ना, यानी आई स्क्वायर क्या हो गया, माइनस का वन आ गया, तो वैल्यूज आ गई। ई, ई भी क्या होता है, काल्पनिक ही होता है, फिजिक्स में पढ़ा होगा। तो ये सब मैं आप लोगों को पीछे क्लास में बता चुका हूँ, एक बार आप जरूर उसमें चेक कर लेना, अच्छे से समझ में आएगा। अब चलते हैं जो जो मैंने नहीं बताया, क्या नहीं बताया, प्राइम सबसे पहले आते हैं सम संख्या, सम संख्या, उसके बाद आती है विषम संख्या, विषम संख्या, इसको क्या बोल देंगे, इवन नंबर, और ये क्या बोल देंगे इसको, ओड नंबर, ठीक है। अब देखो इवन नंबर, वे नंबर जो दो से पूरी तरह से डिवाइड हो जाते हैं वो क्या होते हैं, सबके सब इवन नंबर होते हैं। जैसे दो से स्वयं दो हो जाएगा डिवाइड, बिल्कुल ठीक है, चार भी हो जाएगा, छह भी हो जाएगा, डॉट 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 इनफाइनाइट तक। मतलब क्या है, इसमें सबके सब दो के मल्टीपल होते हैं, जो दो से पूरी तरह से डिवाइड होते हैं सब के सब क्या होते हैं, इवन नंबर होते हैं। तो ओड नंबर कौन से होते हैं, जो दो का मल्टीपल नहीं होते, अर्थात जो दो से डिवाइड नहीं होते, वो सबके सब क्या होते हैं, विषम हो जाते हैं। जैसे कैसे one three five dot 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 infinite तक। इसमें ये चीज ध्यान रखना, विषम में इसमें प्राइम नंबर हो सकते हैं।
इसमें प्राइम नंबर हो सकते हैं, लेकिन इसमें प्राइम नंबर नहीं हो सकते। बात सही है ना? यानी सम के अंदर क्या होते हैं, प्राइम नंबर हो नहीं हो सकते, और जबकि इवन के अंदर, सॉरी ओड के अंदर यानी विषम के अंदर प्राइम नंबर हो सकते हैं। बात सही है ना? अब देखो ये दोनों चीज क्लियर होगा। अब वहां पे क्वेश्चन था प्राइम नंबर, तो प्राइम नंबर क्या है, यानी अभाज्य संख्या। प्राइम नंबर मतलब अभाज्य, अभाज्य की बात हो रही है। अभाज्य संख्या कौन सी होती है, इनमें क्या होता है, काटने के लिए दो फैक्टर जरूरी होते हैं। कौन कौन से दो फैक्टर? एक तो जो संख्या एक से कट जाए और जो संख्या स्वयं से कटे। मतलब क्या, इसमें दो फैक्टर होते हैं, एक तो वह संख्या एक से भी कटेगी, एक वो संख्या किससे कटेगी, सीधे सीधे स्वयं से कटेगी। बात सही है। अब देखो कैसे, मैंने कोई संख्या लिखी, मैंने लिखी पांच। अब ये पांच संख्या किस किस से कट सकती है? पांच संख्या केवल दो ही से तो कट सकती है, इसको काटने के लिए दो फैक्टर ही तो हैं, एक एक से कटेगी और दूसरी ये स्वयं से कटेगी, और इसको तीसरे काटने वाली कोई संख्या है ही नहीं, ना तो इसको दो काट सकता ना इसको तीन काट सकता। बात है, एक तो स्वयं को काट सकती है और इसको एक को काटा जाता है। तो इसमें क्या होता है, ये सभी सभी क्या होते हैं, प्राइम नंबर होते हैं। और भी बहुत सारी संख्या होते हैं, जैसे सात हुआ, ठीक है, ग्यारह हुआ, तेरह हुआ, ये सभी के सभी क्या होते हैं, प्राइम नंबर होते हैं। बात सही है। लेकिन मैंने पीछे बताया था कि जो विषम संख्या होती है उसमें प्राइम नंबर हो सकते हैं, लेकिन सब में नहीं होते, ये चीज हमेशा ध्यान रखना। अब फिर मैंने बोला को प्राइम। अब ये को प्राइम क्या होता है, अब इसमें को प्राइम में क्या होता है, यहाँ पे दो फैक्टर थे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इसको मतलब सह अभाज्य संख्या बोल सकते हैं। अब इसमें क्या होगा, दो संख्याएं दी होती हैं, उन दोनों संख्याओं को केवल एक ही संख्या काटेगी। मतलब क्या हुआ, उनका एचसीएफ हमेशा एक आना चाहिए, मतलब उनको केवल एक ही छोटी छोटी एक ही संख्या काटेगी, उनका एचसीएफ एक ही होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, एचसीएफ की बात हो रही है, एचसीएफ क्या होगा उसका, केवल एक होगा। कैसे भाई, एक ही कैसे होगा? अब देखो कैसे, मैंने तुम्हारे सामने कोई संख्या लिखी, कौन कौन सी लिखी, तीन लिखी और पांच लिखी, ठीक है, ये मैंने संख्या लिखी। अब ये जो तीन पांच है, इसमें दोनों के दोनों क्या हो गए, प्राइम संख्या हो गई, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, प्राइम हो गई। अब तीन क्या है, या तो ये स्वयं को काटेगा या एक से, पांच क्या है, स्वयं को काटेगा एक से, तीन पांच को नहीं काट सकता, पांच तीन को नहीं काट सकते, इसका मतलब इन दोनों में कॉमन क्या है, एक, क्योंकि एक ही ऐसी संख्या है जो तीन को भी काट सकती है और पांच को भी काट सकती है। अर्थात क्या है, इनका एचसीएफ एक है, इसका मतलब क्या है, यह है क्या है कि को प्राइम नंबर हो गया, को प्राइम नंबर हो गया। फिर मैंने कोई संख्या लिखी सात और नौ, ये लिखी सात और नौ, तो ये भी को प्राइम है। कैसे है को प्राइम? सात नौ को नहीं काट सकता, नौ सात को नहीं काट सकता, दोनों में कॉमन क्या है? एक। अब ये दोनों के दोनों एक को काटेंगे तो इनका फैक्टर क्या है? एक, यानी ये भी क्या हो गया? को प्राइम हो गया। बात सही है ना, ये भी को प्राइम हो गया। तो इस चीज का ध्यान रखना, इस चीज का ध्यान रखना कि को प्राइम कौन से होते हैं, इसमें एक फैक्टर होता है। क्या एक फैक्टर होता है कि इन दोनों को केवल एक ही संख्या काटते हैं, जो क्या होता है? एक होता है। बात सही है। अब आ जाओ, ये को प्राइम हो गया। हम यहाँ पे अभी केवल प्राइम की बात कर रहे हैं, एक ही प्राइम होगा, एक और प्राइम होता है ट्विन प्राइम। ट्विन प्राइम, अभी ट्विन प्राइम क्या होता है? ये होता है जुड़वा भाज्य। अभी ट्विन प्राइम होता क्या है? अब देखो इसमें क्या था, एक फैक्टर था, इनका डिफरेंस कुछ भी हो सकता था, कुछ भी हो सकता था इनका डिफरेंस, ठीक है। और भी हो सकता, जैसे सत्रह तेईस भी हो सकता था, तेईस उनतीस भी हो सकता था, इनका डिफरेंस कुछ भी हो सकता, कोई मायने नहीं रखता। लेकिन ये क्या बोलता है कि इनका डिफरेंस क्या होना चाहिए, ठीक है, इनका डिफरेंस हमेशा कितना होता है? टू होता है, इनका डिफरेंस टू होता है। अब टू कैसे होता है भाई इनका डिफरेंस, तो देखो कैसे होता है। आगे पेज पे चलते हैं, आगे ले लेते हैं ट्विन प्राइम को, ठीक है। ट्विन प्राइम मतलब जुड़वा अभाज्य। ट्विन प्राइम का मतलब जिनका डिफरेंट क्या बताया मैंने, इनका डिफरेंट हमेशा क्या होता है? टू आता है, ठीक है, माइनस टू नहीं टू, ठीक है। अब देखो कैसे आता है टू, मैंने लिखा तीन और पांच, ये क्या है? प्राइम संख्या है, हाँ बिल्कुल प्राइम संख्या है, लेकिन ये ट्विन ट्विन प्राइम भी है। ट्विन प्राइम कैसे है? क्योंकि तीन और पांच का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस क्या है? दो दिया है, तो जिनका डिफरेंस दो आ जाए वो ट्विन प्राइम होता है। और कौन सी कौन सी संख्या होती है? सत्रह और उन्नीस हो सकता है, भाई ये भी ट्विन प्राइम है, ठीक है। ग्यारह और नौ हो सकता है, भाई ये भी ट्विन प्राइम है। सात और नौ हो सकता है, ये भी ट्विन प्राइम है। जिनका डिफरेंस दो आ जाए वो ट्विन प्राइम के अंदर काउंट हो जाते हैं, बस है ना। तो इसमें भी क्या है, एक ही फैक्टर है दो, और सह प्राइम में भी उसमें केवल एक से कटता है, इसमें क्या है डिफरेंस दो होना चाहिए और उनका एचसीएफ एक होना चाहिए, बात सही है ना। ये होगा ट्विन प्राइम हो गया। अब चलते हैं अगले पर, क्या है? भाज्य संख्याएं। भाज्य संख्याएं कॉग्निटिव, अर्थात अब भाज्य संख्याएं कौन कौन सी होती हैं? मैंने बताया आपको प्राइम संख्या बताई, यानी भाज्य संख्या बताई, उसमें क्या होता है दो फैक्टर होते हैं, या तो वो एक से कटता है या वो किससे कटता है, स्वयं से कटता है। लेकिन यहाँ पे मिनिमम, यहाँ पे जो मिनिमम फैक्टर होते हैं, मिनिमम कितने फैक्टर होते हैं, यहाँ पे तीन फैक्टर होते हैं, मतलब वो संख्या मिनिमम तीन, मिनिमम तीन संख्याओं से कट जाए, तीन अंकों से कट जाए, बाकी वो ज्यादा से ज्यादा जितने से भी कट जाए कोई मतलब नहीं, लेकिन मिनिमम तीन से जरूर कटनी चाहिए। जैसे मैंने लिखा एक, एक नहीं दो लिखा, अब ये जो दो संख्या है ये किससे कट रही है, यानी ये एक से कट रही है और ये स्वयं से कट रही है, तो इसमें तो दो फैक्टर ही है, तो ये तो प्राइम हो गई, ये तो प्राइम हो गई। हाँ भाई बिल्कुल प्राइम हो गई, क्योंकि इसमें क्या है, दो फैक्टर काउंट हो रहे हैं। फिर मैंने लिखा तीन, मैंने यहाँ पे तीन लिखा, तो तीन तो भी किससे कट रही है, एक से कट रही है और ये स्वयं से कट रही है, इसका मतलब क्या है, ये भी क्या हो गया, ये भी प्राइम नंबर हो गया। फिर मैंने लिखा आगे चार, आगे लिखा मैंने चार। अब ये देखो किससे कट रहा है, ये एक से कट रहा है, बिल्कुल ठीक है, एक से कट रहा है। मैंने कहा, कहा ये दो से भी कट रहा है और फिर ये किससे कट रहा है, चार से भी कट रहा है। इसका मतलब इसमें कितने फैक्टर हो गए, तीन फैक्टर हो गए। कितने फैक्टर इसमें, तीन फैक्टर। जब इसमें तीन फैक्टर हो गए, इसका मतलब ये क्या हो गया, ये हो गया भाज्य संख्या। क्योंकि मैंने क्या बताया था, भाज्य संख्या वो होती है जो कम से कम तीन अंकों से कट जाए, ज्यादा से कट जाए कोई मतलब नहीं। फिर मैंने लिखा छह, अब मैंने छह लिखा, भाई छह कितने अंकों से कट रही है, भाई एक से कट रहा है, बिल्कुल ठीक है, दो से कट रहा है, बिल्कुल ठीक है, तीन से कट रहा है, बिल्कुल ठीक है, छह से भी कट रहा है, स्वयं से भी कट रहा है, बिल्कुल ठीक है। इसका मतलब क्या है, मिनिमम तीन, मिनिमम तीन फैक्टर हुए ना, इसका मतलब ये भी क्या हो गया, ये भी सीधा सीधा क्या हो गया, भाज्य संख्या हो गई। बस ये ना, बिल्कुल सिंपल, कुछ नहीं है। तो एकदम जो हमारे पीछे छूट गया था ये मैंने आप लोग को बता दिया। अब इसमें एक एक चीज और ध्यान रखना, जैसे यहाँ पे आ जाओ, इसमें एक एक चीज और ध्यान रखना। मैंने बोला कि सबसे छोटी, सबसे छोटी, सबसे छोटा प्राइम नंबर या सबसे छोटी भाज्य अभाज्य संख्या कौन सी है, तो कौन सी होती है, एक मत कह देना, क्योंकि जो एक होता है, एक होता है, इसको अभाज्य के अंदर नहीं काउंट किया जाता, यानी अभाज्य संख्या यानी प्राइम नंबर के अंदर काउंट नहीं किया जाता, क्योंकि एक में क्या है, एक खुद को भी काट लेती है और एक से भी कटता है, लेकिन है तो दोनों अंक एक ही, तो दोनों के दोनों अंक है, इसलिए इसको प्राइम संख्या यानी अभाज्य संख्या के अंदर काउंट नहीं किया जाता। तो सबसे छोटा अभाज्य संख्या क्या होता है, दो होता है। ये ध्यान रखना कि सबसे छोटा अभाज्य दो होता है। यदि भाज्य की बात करें, एक नहीं हो सकता, दो नहीं हो सकते, तीन नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि स्वयं से कटते हैं और एक से कट जाएंगे, बात है। तो सबसे छोटा कौन हुआ, चार हुआ। तो सबसे छोटा भाज्य संख्या कौन से हुआ, चार होता है। ये चीज ध्यान रखना है इसमें। दूसरा क्वेश्चन कि ये जो दो होता है यह क्या होता है, सम होता है, ये होता है सम होता है, लेकिन इसको अभाज्य के अंदर काउंट किया जाता है। मैंने क्या बताया था पीछे क्लास में, यहीं पर ये रहा कि जो सम संख्याएं होती हैं, इन सम संख्याओं के अंदर एक भी प्राइम नंबर नहीं होता, एक भी विषम नंबर नहीं होता। बस यहाँ ठीक है, लेकिन इसमें एक अपवाद होता है, क्या, ये दो, ये दो, ये दो एक ऐसी संख्या होती है, इस पूरे सम संख्या में एक भी प्राइम नंबर नहीं होता दो को छोड़कर, क्योंकि दो सम में भी काउंट किया जाता है और प्राइम नंबर में भी काउंट किया जाता है। बात ना, और इसमें कोई प्राइम नंबर नहीं मिलेगा केवल इसके अलावा। बस ये, ये हमेशा ध्यान रखना। तो ये चीज आपको बताने के लिए बोला था।
और बाकी आगे हमारे क्या है, क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, ये जो दो होता है ये सम संख्या सबसे छोटी होती है और सबसे छोटा है भाज्य भी होता है ये, इसको हमेशा ध्यान रखना। भाज्य सबसे छोटा चार होता है, आगे तो चले जाओ इनफाइनाइट तक चल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। को प्राइम नंबर बता चुका हूँ आप लोगों को, ट्विन प्राइम नंबर बता चुका हूँ, ठीक है। अब चलते हैं अपने क्वेश्चनों के पास, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों को बताया था कि हमको क्या बताना था, यूनिट नंबर, ठीक है। मुझे क्या बताना था अपना यूनिट प्लेस, यानी यूनिट नंबर या प्लेस, ठीक है, यानी इकाई का अंक मुझे यहाँ पे बताना था। अब देखो इकाई के अंक समझने से पहले एक चीज समझ लेना, यदि हम इकाई के अंक की बात करें, इकाई का अंक की बात करें तो इकाई का अंक होता कौन सा है भाई? दो संख्या लिखी हमने, दस लिखी, फिर हमने लिखी दो सौ तिहत्तर लिखी, ठीक है। अब इसमें इकाई का अंक कौन सा है भाई? इकाई का अंक तो वही होता है ना जो सबसे पीछे होता है। आप लोगों ने स्टार्टिंग में जब आप नर्सरी केजी में होगे तब खूब पढ़ा होगा कि इकाई का अंक, ये इकाई का अंक हो गया, और ये क्या हो गया, दहाई का अंक, ये पढ़ा होगा, ये इकाई का अंक, ये दहाई का अंक, और ये तिहाई यानी सैकड़ा, खूब पढ़ा होगा आप लोगों ने। तो जो सबसे लास्ट में जो डिजिट होती है ना, वो ही हमारा इकाई का अंक होता है। अब उसको निकालने के लिए जो रूल होता है, वो रूल क्या बोलता है? वो रूल ये बोलता है कि जो संख्या होगी, कुछ संख्या होती हैं जो जिद्दी होती हैं, जो जिद्दी संख्याएं होती हैं, और कुछ क्या होते हैं, नॉर्मल होती हैं, कुछ क्या होती हैं, नॉर्मल होती हैं। कैसे? अब देखो जिद्दी संख्याओं में कौन कौन से काउंट होते हैं, जीरो, एक, पांच और छह, ये होते हैं जीरो, एक, पांच और छह। अर्थात इनके ऊपर कितनी भी पावर रख लो, कितनी भी उन पर ऊपर घात रख लो, कितने भी उनके ऊपर डंडे बरसा लो, कितना भी इनके सर के ऊपर वजन रख लो, लेकिन ये क्या बोलते हैं, हम जैसे हैं वैसे क्या आएंगे। यदि तुमने मेरे जीरो के ऊपर बोलोगे ना, तुम मेरे ऊपर दस हजार टन का वजन रख लो, मैं तो जीरो को जीरो ही आऊंगी। एक भी यही बोलता है, पांच भी, क्योंकि ये जिद्दी दोस्त हैं, ये अपने अलावा और किसी की नहीं सुनते, बात सही है ना। तो इनके ऊपर कितना भी वजन रख लो, जैसे मैंने छह के ऊपर इतनी सारी पावर रख दी, दो दो इनफाइनाइट तक रख दी, जब भी इसमें इकाई का अंक आएगा ना, छह ही आएगा। पांच के ऊपर रख लो, जितना भी रख लो, तो इकाई का अंक पांच ही आएगा। तो ये बड़े जिद्दी होते हैं, ठीक है ना। तो इनसे बिल्कुल पंगा मत लेना, तो ये अपनी सुनते हैं और किसी की सुनते ही नहीं है। लेकिन कुछ डिजिट होती हैं तो दूसरे की भी सुन लेती हैं, जैसे पांच सॉरी चार और नौ, ये दूसरे की सुन लेती हैं। कैसे? मैंने चार के ऊपर एक रखा, क्या आया, इकाई का अंक चार। चार के ऊपर दो रखा तो क्या आएगा, सोलह, यानी इकाई का अंक कितना आया, छह आया। बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
नौ के ऊपर मैंने एक रखा, कितना आया? नौ आया। नौ के ऊपर मैंने दो रखा, कितना आया? इक्यासी आया। तो इकाई का अंक कितना आया? पे नौ आया, यहाँ पे नौ आया, यहाँ पे एक आया है, यहाँ पे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसका मतलब क्या है, ये कभी कभार किसी की सुन लेते हैं। इसका मतलब यदि हम चार के ऊपर, यानी चार के ऊपर पावर कितनी आई हमारी? सम आई, तो इकाई का अंक छह आएगा। चार के ऊपर पावर हमारी विषम आई, तो इकाई का अंक कितना आएगा? चार आएगा। बात सही है। इसी तरह से यहाँ पे नौ के ऊपर पावर सम आई तो इकाई का अंक एक आएगा। नौ के ऊपर पावर विषम आई, विषम आई तो इकाई का अंक कितना आएगा? नौ आएगा। बस इतना इतना ध्यान रखना और बाकी हमारे सारे क्वेश्चन हो जाएंगे आराम से। अब इसका जो मेन रूल होता है वो चीज देख लो। यदि कोई संख्या ऐसी होंगी जो ना एक होगी, ना पांच होगी, ना छह होगी, ना जीरो होगी, ना आठ होगी और ना ही होगी, सॉरी ना नौ होगी, ना चार होगी, कौन कौन सी होगी? बची कौन सी कौन सी? तीन बचा, दो बचा, आठ बचा, सात बचा, ठीक है ना। ये रूल इन पे भी लागू होता है और जो हमें संख्या बता रहा हूं उन पे भी लागू होता है, ठीक है। अब क्या रूल होता है? वो रूल होता है ये, यदि कोई संख्या हमारे पास दी होती है, ठीक है, ये दी होगी हमारी संख्या, हमें नहीं पता कितनी पावर है, इतनी दी गई है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। जब भी आपके पास ऐसा क्वेश्चन आए तो तुम्हें कुछ नहीं करना। चार क्या होता है, यदि चार में जो संख्या चार होती है उस ये संख्या दी गई है, यदि हम इसको चार से डिवाइड करें तो कब डिवाइड होगी चार से? ये पूरी पूरी तब होगी, हम केवल लास्ट के दो अंक ले लेंगे। यदि लास्ट के दो अंक चार से पूरे पूरे डिवाइड हो गए तो इसका मतलब ये संख्या चार से पूरी पूरी डिवाइड हो जाएगी, वरना लास्ट के जो दो अंक है उसने शेष छोड़ दिया, वही संख्या पूरे में शेष छोड़ेगी। कैसे? मैंने चौंतीस लिया, हमें केवल क्या करना है, लास्ट के दो अंक से ही मतलब होता है। यहाँ पे किससे मतलब होगा? इकाई के अंक से, सात से। तो हम इस संख्या से हमारे कोई मतलब नहीं है, हमारा सात का मतलब ना इससे कोई मतलब है, केवल सात की पावर चौंतीस से मतलब है हमें, और किसी से कोई मतलब नहीं है, चाहे संख्या कितनी भी बड़ी दे रखी हो। तो हमने चौंतीस को चार से भाग दिया, कितना आ जाएगा? चार अट्ठे बत्तीस, ठीक है। कितना शेष बचा? दो। अब ये जो शेष बचा है यही शेष इकाई का अंक लाने में काम होगा। कैसे? अब हमें चौंतीस से भी कोई मतलब है कि सात से मतलब है। सात की पावर कितनी होगी? दो होगी, क्योंकि जो शेष होगा ना उसको हम पावर के रूप में काम करेंगे इकाई पर, ठीक है। तो सात सत्ते उनचास, सात दूना सात कितना होगा? उनचास। तो इसमें इकाई का अंक कितना हो गया? नौ इकाई का अंक हो गया। तो हमें कुछ नहीं करना, जब भी इस प्रकार का क्वेश्चन आएगा हम उस संख्या को चार से भाग देंगे, लास्ट के दो अंक को चार से भाग देंगे। अब चार से भाग देंगे, जो शेष बचेगा उसमें इकाई का अंक के ऊपर रख देंगे उसको। यदि शेष हमारा जीरो बच जाए, यदि हमारा शेष बाई चांस यहाँ पे जो शेष था हमारा जीरो बच जाता तो हम कुछ नहीं करते, सात की पावर चार करते, क्योंकि हम चार से भाग दे रहे हैं। यदि जीरो बच जाता है ना तो हम उसको चार शेष मान के काम करते हैं। बस इतना ध्यान रखना, बाकी हमारे सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। चलते हैं अपने क्वेश्चनों पर, ठीक है। तो हमारे सामने जो पहला क्वेश्चन है ये सिंपल क्वेश्चन है, कुछ नहीं है क्वेश्चन में बड़ा, ठीक है। अब देखो कैसे, हमें, मैंने क्या बताया, किससे मतलब हमें इकाई के अंक से मतलब होता है, पहली बात। दूसरी बात एक ध्यान रखना, जो पांच होता है ना, पांच का मल्टीपल, या या एक चीज ध्यान रखना, जब भी मल्टीपल तुम्हारा जीरो बन रहा है, इकाई के अंक में जब भी मल्टीपल तुम्हारा जीरो बनना है तो इकाई का अंक जीरो आ जाएगा। बात से नहीं, बस इतना ध्यान रखना। अब यहाँ पे हमें किससे मतलब है, केवल पांच से मतलब है। यहाँ पे किससे मतलब है, केवल दो से मतलब है। यहाँ से किससे मतलब है, केवल आठ से मतलब है। यहाँ से किससे मतलब है, केवल छह से मतलब है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब तुम देखो पांच दूनी दस, तो यहाँ पे इकाई का अंक जीरो बना। जब इकाई का अंक जीरो बना तो सारा इकाई का अंक क्या होगा, जीरो आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी आ जाएगा। भाई इकाई का अंक तुम्हारा जीरो बन रहा है क्योंकि जो पांच है ना, पांच का मल्टीपल किसी इवन नंबर के साथ करोगे ना तो इकाई का अंक जीरो आएगा, और पांच का मल्टीपल किसी ओड नंबर के साथ करोगे ना तो इकाई का अंक हमेशा पांच आएगा। ये हमेशा ध्यान रखना, बात है ना। अब पांच दूनी दस, यहाँ से दस बन गया तो इकाई का अंक जीरो आ गया। अब जीरो का मल्टीपल आठ में कर लो जीरो आएगा, छह में कर लो जीरो आएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, सीधे सीधे जीरो, यानी डी इसका करेक्ट हो जाएगा। कुछ नहीं था क्वेश्चन में, बड़ा सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी तो सिंपल चलेंगे लेकिन लेवल हमारा धीरे धीरे बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। अब देखो ये वाला क्वेश्चन दिया गया है, इकहत्तर बहत्तर तिहत्तर चौहत्तर पिछहत्तर चलता चला गया, निन्यानवे तक जा रहा है। अब देखो यहाँ पे कितना आएगा, सेवेंटी फोर भी आएगा गुना, यहाँ पे सेवेंटी फाइव भी आएगा गुना, यहाँ पे सेवेंटी सिक्स भी आएगा, डॉट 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 नाइन्टी नाइन तक जा रहे हैं। अब यहाँ पे तुम एक बात खुद सोचो ना, मैंने क्या बताया था, जब भी जीरो बन जाए पूरी संख्या का इकाई अंक जीरो आ जाता है। खुद देखो ना, पांच चौक बीस, बीस जा रहा है तो लास्ट में इकाई अंक जीरो आ गया, तो सबको जीरो बना देगा नहीं बना देगा, बिल्कुल बना देगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक आ जाएगा। एक सेकंड का क्वेश्चन था, कुछ नहीं है बिल्कुल इसमें, बात सही है ना, बस थोड़ा सा माइंड का यूज करना है, बाकी सब हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे चलो, ये वाला क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। अब मैंने पीछे आप लोगों को बताया था कुछ डिजिट ऐसी होती हैं जीरो एक पांच और छह, बड़ी जिद्दी होती हैं, इनके ऊपर कुछ भी रख लो, कुछ मान यही बोलेंगे हम तो जैसे वैसे ही आएंगे। आप खुद देखो ना, एक एक की कितनी भी पावर रख लो आंसर एक ही आएगा। यहाँ से एक आ गया, ठीक है, प्लस यहाँ पे एक एक अंक कितना है, आठ है, प्लस यहाँ पे एक एक अंक कितना है, छह है, हो गया हमारा क्वेश्चन। आठ और एक नौ, नौ और छह कितना हो गया हमारे, नौ और छह हो गए पंद्रह, तो इसमें एक एक अंक कितना आ गया, पांच, तो राइट आंसर क्या हो गया, सी। ठीक है ना, कुछ नहीं है क्वेश्चन में, बड़ा सिंपल है। आगे चलते हैं, जो चीज थी ना आपको जो थ्योरी बताई थी, मेन चीज जो थ्योरी थी, बाकी यहाँ पे इकाई के अंक के। अब इसमें क्या होगा, इसके बाद अगला नेक्स्ट लेवल दिया तो फैक्टर देखा जाएगा, रिमाइंडर लिए जाएंगे, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन दिया गया है, इसमें स्क्वायर आ गई, यानी प्राकृतिक संख्याएं हैं, और प्राकृतिक संख्याओं में क्या दे दिया, स्क्वायर दे दिया। तो प्राकृतिक संख्या का स्क्वायर का योग कितना होता है, ये n, n plus one.
Two n plus one by कितना होता है, सिक्स होता है। अब ये इसमें फॉर्मूला लगा दो, आपका आंसर आ जाएगा इसमें आराम से। देखो कैसे, एन कितना दे रखा है, एन क्या होता है, सबसे लास्ट का नंबर होता है, तो एन वहां पे कितना दे रखा है, सौ, ठीक है, सौ गुना, अब ये एन सौ है, सौ प्लस एक कितना हो जाएगा, एक सौ एक, ठीक है, गुना टू एन यानी दो गुना सौ यानी दो सौ प्लस एक कितना हो गया, दो सौ एक, डिवाइड कितना हो गया, सिक्स हो गया। अब इसको डिवाइड कर लो, आ जाएगा। अब इसमें कुछ नहीं है, कभी पूरा पूरा डिवाइड करने लो, पूरा पूरा ऐसा मत करना, बस हमें क्या है पहले देखना है जीरो तो नहीं बनना। अब देखो हमने काटा इसको तीन से तीन दूनी छः, तीन छह अठारह, तीन सत्ते इक्कीस, दो से काटा पचास आ गया। अब देखो यहाँ जीरो आ गया ना, अब जीरो का मल्टीपल इसमें करो, इसमें करो, इकाई एक अंक क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो गया हमारा, ए हो गया। बात सही है ना भाई, ये पचास है, ठीक है, पचास गुना यहाँ पे कितना बचा, एक सौ एक बचा, यहाँ पे कितना बचा, सिक्स सेवन बचा। अब सात का मल्टीपल किसमें क्या, एक में सात एकम सात, सात का मल्टीपल किसमें क्या, जीरो में तो एक एक अंक तो जीरो आ जाएगा ना, जीरो का मल्टीपल किसमें कर लो, आंसर में से किसमें आता है, जीरो में आता है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब देखो क्वेश्चन दिया गया है, मैंने क्या बताया था, हमें किसी से कोई मतलब नहीं है, इन चीजों से हमें कोई मतलब नहीं है, हमें केवल इकाई से मतलब होता है, और लास्ट के पावर में क्या दो घातों से मतलब होता है, क्योंकि हमें लास्ट में जो भाग देना होता है, चार का भाग देना होता है, लास्ट के दो अंकों में भाग देना होता है। तो क्या बना, नौ की पावर एट नाइन बना, ठीक है। फिर मैंने आप लोगों को बताया था, यदि नौ की पावर, पीछे बताया था, नौ की पावर सम है तो आंसर हमेशा कितना आता है, एक। नौ की पावर विषम है तो आंसर कितना आता है, नौ। तो इसको करने की जरूरत नहीं, कभी भाग दो, नौ की पावर देख लो क्या है, विषम है ना, तो आंसर क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा, करेक्ट हमारा, बस है ना, कोई दिक्कत नहीं है। यदि ऐसा ना निकालो, फिर इसका 89 का किसमें, चार में भाग दो, चार एकम चार, चार दूनी आठ, नौ बचा, चार दूनी आठ, शेष एक बचा, तो नौ की पावर एक कितना हो गया, नौ ही तो होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। तो देखो एक क्वेश्चन ये है हमारा, अब इसमें क्या पावर के ऊपर पावर दे दी गई है, जब भी पावर के ऊपर पावर दे दी जाए तो हमेशा ध्यान रखना, हमें ऊपर वाली पावर से कोई मतलब, कोई लेना देना नहीं, इन तीन अंकों से कोई लेना देना नहीं, हमें तो दो की पावर बत्तीस से मतलब है बस, दो की पावर बत्तीस। अब बत्तीस का जब हम चार में भाग देंगे तो बत्तीस का हमने किसमें चार में भाग दिया, चार अट्ठे बत्तीस, शेष क्या बचा, जीरो बचा। और मैंने क्या बताया था, जब शेष जीरो बच जाए तो उसको पावर के रूप में चार ही मानना, तो दो की पावर क्या होगी, चार, तो कितना, दो दूनी चार दूनी आठ और दूनी सोलह, यानी कितना आ गया, सोलह। तो एक एक अंक यहाँ पे कितना आ गया, छह, तो राइट आंसर क्या हो गया, छह इसका करेक्ट हो जाएगा। बहुत सिंपल, ठीक है। आगे जो आएंगे ना आपके क्वेश्चन, वो फैक्टोरियल में भी आएंगे। फैक्टोरियल में कैसे, मैंने लिखा छत्तीस की पावर छत्तीस फैक्टोरियल, ठीक है, छत्तीस फैक्टोरियल की पावर इतना, ठीक है। तो आगे क्वेश्चन इस टाइप के भी आएंगे आपके पास, कोशिश करना आप एक बार इसको लगा के देखना, ना ही तो हम तो हैं बताने के लिए, नेक्स्ट क्लास में जरूर बताएंगे इस चीज़ को, ठीक है ना। तो हम अच्छे से अच्छे क्वेश्चन लाएंगे आप लोगों के पास। तो हमारी क्लास यहीं तक थी। आप लोगों के लिए लाइक करना मत भूलना, सब्सक्राइब मत भूलना। ये मेरे लिए कि आप लोगों ने मुझे देखा सुना, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। क्लास कैसी लगी जरूर बताना, लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना, शेयर करना भी मत भूलना। बाकी मैं आप लोगों से विदा लेता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।